अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं A2z foodblogger। आज मैं आप लोगों के लिए KFC से बेहतर घर पर झटपट से chicken fry recipe लेकर आई। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर हैं नए, अभी तक किया नहीं है चैनल को सब्सक्राइब, जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे, एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट कर दे। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। जी तो यहाँ पर मैंने कुछ लेग पीस लिए हैं और कुछ छोटी छोटी सी अंदर विंग्स और छोटी छोटी सी बोटियाँ हैं। तो इनको आज हम फ्राई करेंगे बिल्कुल KFC स्टाइल। तो चलते हैं फ्राई करने की तरफ। सबसे पहले हमने यहाँ पर लेग पीस लिए हैं, उनको हमने यहाँ पर अच्छी तरह से धो लिया है। इनका जो खून वगैरह है वो अच्छी तरह से निकाल दिया। पहले हमने सिरका, थोड़ा सा पानी लिया था, उसके अंदर थोड़ा सा सिरका डाला और फिर इनको थोड़ी देर के लिए तकरीबन एक मिनट तक डीप करके रखा और फिर अच्छी तरह से धुल गए। तो अब हम छुरी की मदद से इसके अंदर इस तरह से कट लगाएंगे। इतने इतने फासले पर हमने यहाँ पर कट लगाने हैं इस तरह से, ताकि जो चिकन है वो हमारा अच्छी तरह से अंदर तक फ्राई हो। एक तो हम जब आगे पीछे लेग पीस फ्राई करते हैं तो हम ऊपर ऊपर पीस या फिश वगैरह को ऊपर ऊपर कट लगाते हैं, लेकिन इसके हमने जो है वो अंदर तक इस तरह से कट लगा के इसको इस तरह से फैला देना है। ये देखें कुछ इस तरह से। वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखिए, बिल्कुल भी कोई भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। बिल्कुल ज़बरदस्त ही आप लोगों की रेसिपी बनकर तैयार होगी, बिल्कुल KFC के स्टाइल के आप लोगों के ये फ्राई होंगे। तो यहाँ पर ये देखिए सारे लेग पीस को हम इसी तरह से कट कर देंगे। तो थोड़ा सा फ्रिज में रखा हुआ चिकन है तो इसलिए थोड़ा ये हार्ड हो रहा है, लेकिन अगर आप लोग फ्रेश लेंगे तो ये बिल्कुल सॉफ्ट और आसानी से कट जाएगा। ये देखिए इस तरह से हम लगा लेंगे। अब हम सारे इसी तरह से लगा लेंगे कट। जी तो ये देखिए सारे लेग पीस पर हम इसी तरह से कट लगा चुके हैं। अब हम चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक कप दूध लेंगे। दूध हमने बहुत ज़्यादा पतला नहीं लेना, गाढ़ा दूध लिया है हमने। एक कप, एक आधी चम्मच सब्ज़ मिर्च डाली है, आधी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच गरम मसाले का पाउडर, एक चम्मच सुरख मिर्च डाली है, एक चम्मच हमने यहाँ पर नमक का डाला है, एक चम्मच हमने यहाँ पर काली मिर्च और एक चम्मच ही सूखे धनिया का पाउडर डाला है। और यहाँ पर हमने दो से तीन चम्मच सोया सॉस डाला है और दो से तीन चम्मच ही हमने यहाँ पर चिली सॉस के अंदर डाल देने हैं। तो स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, कोई भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। तो वीडियो को एंड तक लास्ट में देखिएगा। तो यहाँ पर दो चम्मच के करीब हमने यहाँ पर विनेगर सिरका डाल दिया है, सफ़ेद सिरका। तो यहाँ पर सिरका हमने इसलिए डाला है ताकि ये थोड़ा सा जो चिकन है वो हमारा अंदर तक सॉफ्ट हो गया, मसाले जो हैं वो अंदर तक जज़ब हो जाए। तो सिरका चिकन को सॉफ्ट करेगा और मसाले अंदर तक जज़ब करने में मदद देगा। तो यहाँ पर अच्छी तरह से मिक्स कर लिए मसाले सारे दूध के अंदर। अब हमने ये जो चिकन धो के अलग रखा हुआ था तो इसको इस तरह से एक एक करके अच्छी तरह से डिप करके रख देंगे। इस तरह से हमने डिप करना है ताकि ये ऊपर तक सारा कवर हो जाए और मसाले अच्छी तरह से अंदर तक जज़ब हो जाए। तकरीबन इस तरह से मैरिनेशन के लिए हमने इसको तीन से चार घंटे के लिए रखना है फ्रिज में, तो ताकि ये इसके अंदर अच्छी तरह से जो मसाले हैं वो जज़ब हो जाए। उसके बाद हमने इनको फ्राई करना है। जी तो अब हम तीन से चार घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे। तो मिलते हैं तीन से चार घंटे के बाद। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने एक प्लेट के अंदर दो कप के करीब हमने मैदा लिया है। इसके अंदर ये देखिए आधी चम्मच हमने सुरख मिर्च का पाउडर, हस्बे ज़रूरत इसके अंदर काली मिर्च, आधी चम्मच गरम मसाले का पाउडर, आधी चम्मच हमने सूखे धनिया का पाउडर, आधी चम्मच नमक, सारे मसाले ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स करके हमने पाउडर बना लेना है। जो आटा के अंदर हम इसको मसलेंगे इस वो बनाया ताकि जो ऊपर आटा है वो भी आ, उसके अंदर भी टेस्ट हो, वो कच्चा कच्चा ना रहे। तो एक साइड पर हम घी है वो हल्की आंच पर गर्म होने के लिए रख देंगे। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पर हमने घी को पहले ही गर्म नहीं करना। तो यहाँ पर इसे तकरीबन तीन से चार घंटे हो गए हैं रखे हुए, तो अच्छी तरह से ये मैरिनेशन हो गया है। अब हम चम्मच की मदद से इसे ऊपर नीचे करेंगे इस तरह से। ये जो इसके अंदर पानी है वो हम बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करेंगे, जो दूध वाला, तो इसको हम बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करेंगे। ये हमारे जब हम चिकन के ऊपर चिकन के ऊपर लगाने के लिए बाद में ये काम आएगा। ये देखिए इस तरह से हम अलग बाउल लेंगे, उसके अंदर ये निकाल लेंगे पानी जो है वो सारा। ये देखें, ये भी अलग करके हम सारा ये पानी इसके अंदर अलग कर लेंगे इस तरह से। अब हम अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। जी तो ये देखिए जो मैरिनेशन के ऊपर से जो वो दूध वाला पानी उतरा वो, और ये जो आटा हमने मिक्स करके रखा हुआ था वो, इस तरह से एक एक लेग पीस लेंगे, उसको आटे के अंदर इस तरह से अच्छी तरह से मसलेंगे इस तरह। ये देखें, एक बार फिर डिप करेंगे, फिर मसलेंगे। और उधर हमने हल्की आंच पर घी को गर्म होने के लिए रख दिया है। घी को एकदम बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पर नहीं रखना और ना ही बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पर हमने गर्म करना है। तो यहाँ पर एक बार फिर पानी के अंदर डिप किया और फिर आटे के अंदर डालेंगे।
इसी तरह से हमने एक एक पीस को उठा के इसी तरह से ऊपर लगा लगा के हमने इनको फ्राई करना है। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही लाजवाब सा ये बनकर तैयार होगा। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिए, फाइनल लुक लाजमी देखिएगा कि किस तरह के हमारे ये बनकर तैयार हुए हैं। इस तरह से हम झाड़ेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा आटा वगैरह है उसका ऊपर वो अच्छी तरह से उतर जाए। ये देखिए इस तरह से लगाएंगे, इस तरह से झाड़ेंगे। अब हमने जो सेपरेट ऑयल गर्म होने के लिए अलग रखा हुआ है उसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर हल्की आंच पर हमने ऑयल रखा हुआ था, देखिए आप लोग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा घी जो है वो हमारा गर्म नहीं हुआ, हल्का सा गर्म हुआ है, इसके अंदर हमने ये डाल दिया। अब हल्की आंच पर हम यहाँ पर मीडियम से लो आंच पर हमने यहाँ पर इसको पकने देना है। साथ साथ इसकी साइडें भी हम चेंज करते रहेंगे ताकि इक्वल दोनों साइड पर इक्वल सा कलर, एक जैसा कलर आए। तो यहाँ पर साइड चेंज करेंगे, थोड़ी सी जगह बना के दूसरा पीस भी हम इसी तरह करके डाल देंगे इसके अंदर, ताकि एक वक्त में दो से तीन पीस फ्राई हो सके। तो इसलिए हम दो से तीन डालेंगे इसके अंदर। साथ साथ साइडें भी चेंज करते रहेंगे ताकि जले ना या किसी साइड पर ज़्यादा कलर ना आ जाए या किसी साइड पर कम कलर ना आए। तो ये देखिए इक्वल सा कलर आ गया है, ब्राउन सा। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे, ये हमारे रेडी है। मिलते हैं सारे हम इसी तरह से फ्राई करने के बाद। जी तो ये देखें माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही लाजवाब से बने हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।